नमस्कार स्वाकत है आप सभी का जनसत्य नीज़ पर मैं हूँ आपके साथ हनू सिंग अपनी मांगो को लेकर दिल्ली की सीमाओ पर डटे किसानों का मामला अब सुप्रीम अदालत में पहुँच चुका है सुप्रीम कोट में दार याचिका पर आज सुनवाई हुई और इस दोरान याचिका करता अपनी दलील पेश कर रहे थे जिस पर मुखे नयाइदीश ने कई बार उन्हें टोका भी आज सुप्रीम कोट में और क्या कुछ हुआ सिलसलेवार तरीके से आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में क्रिशी कानून के खिलाफ पिछले 20 दिनों से दिल्ली में जारी किसानों के आंदौलन पर आज सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई जनहित याचिकाओं में प्रदर्शन कारियों को सडक से हटाने की अपील की गई हाला कि तमाम दलीलों को सुनने के बाद सुप्रीम कोट ने कहा कि वो किसानों के पक्ष को भी सुनना चाहते हैं इसी के साथ किसान संगटनों को एक नोटिस जारी किया गया साथी अदालत ने सरकार किसान और अन्ने स्टेक होल्डर्स की कमिटी बनाने को भी कहा चीफ जस्टिस की अगवाई वाली बेंच ने कहा कि राष्ट्रे मुद्दा सेहमती से सुलजना चाहिए ऐसे में जल्द से जल्द कमेटी बना कर चर्चा हो अदालत की ओर से किसान संगटनों को नोटिस दिया गया है अब इस मसले पर पहले कल सुनवाई होगी और फिर आगे निर्ने लिया जाएगा सुप्रीम कोट में सुनवाई के दारान क्या हुआ याचिका करताओं की ओर से सुप्रीम कोट में शाहीन बाग का हवाला दिया गया सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि ये एक महत्वपूर्ण विशय है सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप चाहते हैं कि बॉर्डर खोल दिये जाएं वकील ने कहा कि अदालत ने शाहीन बाग केस के वक्त कहा था कि सडके जाम नहीं होनी चाहिए बार बार शाहीन बाग का हवाला देने पर चीफ जस्टिस ने वकील को टोका शाहीन बाग में कितने लोगों ने रास्ता रोका था कानून ववस्था के मामलों में मिसाल नहीं दी जा सकती CGI ने सुनवाई के दरान पूछा कि क्या किसान संगटनों को केस में पार्टी बनाया गया चीफ जस्टिस ने कहा तमिल नाजू की स्थिती को पंजाब हर्याना से नहीं तोला जा सकता सरकार से पूछा कि अब तक समझोता क्यों नहीं हुआ अदालत की ओर से अब किसान संगटनों को नोटिस दिया गया अदालत ने कहा कि ऐसे मुद्दों पर जल्द से जल्द समझोता होना चाहिए अब किसान संगठन पर अगली सुनवाई कल होगी जिसमें किसानों के पक्ष को प्रमुखता से सुना जाएगा ऐसे में अब इसका इंतजार रहेगा कि सुप्रीम कोड आखिर क्या फैसला लेती है व्यूरो रिपोर्ट जनसत्य न्यूस झाल